हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो मैं यूट्यूब चैनल मोसन इस चैनल में आपको 10th क्लास की मैथ 11th क्लास की अकाउंट के साथ-साथ धेर सारी आजूकेशनल टिप्स लेकर आता हूं तो फ्रेंड्स अगर आप भी चाहते हैं कि आपको इस सारी चीजे टाइम टू टाइम प्रेस कर लीजे ताकि आपके पास हमारे वीडियो की हर नई नई अपडेट्स पहुंचती रहे तो फ्रेंड्स आईए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं जैसा कि आपको पता है मैंने अभी चैप्टर 3 स्टार्ट करवाया हुआ है पिछले पार्ट की वीडियो में यह म इसे पहले वीडियो देखें क्योंकि सबसे पहले मैंने उसे बनाया है उसके पाद मैंने सोचा कि इस चैप्टर को करवाने से पहले क्यूँ ना कुछ बेसिक्स बीच बीच में बताना अच्छा नहीं लगता इसलिए मैं सोचता हूं कि पहले सभी जो स्टुडेंट्स उनक अगर आप 10 आप तैंथ के बाद कुछ और करना चाहते हैं जैसे कई बच चीजों से हट कर कई रोग होते हैं पहुत इसके अंदर इंपोर्टन रोल और आप पता होगी जब हमारे न्यू मजबूत होगी तब इसीलिए मैंने इस वीडियो को बनाया है तो friends, इस वीडियो में मैं आपको clear कर दूँगा कि हम graph कैसे बनाएं, क्या करें, कैसे करें तो friends, आईए start करते हैं friends, जैसा कि मैंने आपके सामने draw कर रखा हैं ये वाली line को हम y-axis कहते हैं और इस वाली line को हम x-axis कहते हैं और friends, इसे हम origin बोलते हैं ये बीच का होता है, मिड जैसे कि जो दोनों में आता है तो friends, सबसे पहले इसमें सoral question 10th class में क्या आता है कि first quadrant, second quadrant, third quadrant और fourth quadrant क्या होता है और first, second, third, fourth quadrant उता है उसमें plus minus होती है, minus plus होती है minus minus होती है, plus minus होती है तो friends, मैंने आपके लिए query clear कर दिया है जो फ्रेंट्स यह वाला होता है यह होता है फ्रेंट्स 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 में आ गया होगा यह y-axis है और यह x-axis है इसमें यह우ई अगर अगर इस ताइड की ऑड़ाए यह मतलब जो फिस्ट कोडंत है इसके अंदर दूसरी केर अने का मतलब मेलाव यहे है कि इसके अधर जो एक्स की वालू है वो नेगिटिव होती है तो अगर मैं यहां पर मैंड़ी गरफि तो यहां पर तो यहां पर事情 होती है यहां ठीक है अगर friends मैं आपको जैसे paper में आ गया कि second quadrant के अंदर minus 2 और 1 को so करो तो friends आप क्या करोगे तो देखिए friends सबसे पहले value x q होती है और आपको पता चलिगा कि second quadrant है यानि कि minus plus इसके अंदर आता है तो friends minus 2 यानि कि minus 2 यहाँ पे है यानि और उसके बाद one कहां पे है यहां पे है यानि कि minus 2 यह पिन यहां यहां पर आप से कर देंगे ठीक है यहां पर आप से और यहां पर आप से कर देंगे friends ऐसे ही first लो second quadrant आपके clear होच उचका है कि यह सीफल की होता है यह माइनस माइनस का दोनों होता है अगर आप क्रोस वाला होगा ऐसे करेंगे तो देखें जो क्रोस वाला होगा अगर मैं यहां से लाइन की तो ऐसे ऐसे आएगा तो friends इस side होता है इस side का और इस side का same sign होता है मतलब इधर plus plus इधर minus minus और अगर इस side minus plus है तो इस side plus minus यानि कि जो यह fourth quadrant है इसके अंदर पहली value plus की और दूसरी value minus की friends इसका मतलब क्या है कि जो पहली value वो x की दूसरी value y की इसके अंदर भी पहली value x की दूसरी value y की इसका मतलब क्या हो इसके अंदर दोनों माइनस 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 का रहता है जैसे कि X का तो माइनस ओल्रीड है और Y का भी इसके अंदर माइनस रहता है तो friends इसके अंदर मतलब X का भी और Y का भी दोनो माइनस का ही रहता है उसके बाद friends हम बात करने वाले हैं फॉर्थ क्वार्डेंट पे तो फॉर्थ क्वार्डेंट के अंदर friends जैसा कि आपको पता चल रहे हैं आपे देखने की X axis जो होती है वो plus की होती है तो friends जब भी आप यह question करोगे इस exercise या 3rd chapter के questions को करोगे 2nd chapter में भी था और आगे भी आपके 10th के बाद में भी बहुत important होने वाला है इसलिए friends मैंने सोचा इसको ignore नहीं करना चाहिए इसलिए मैंने आपके लिए video बनाई I hope कि आपको यह video बहुत अच्छी लगी होगी अगर friends आपको यह video अच्छी लगी हो तो हमारे इस channel को subscribe जरूर करना और हाँ video को like और share करना मत भूलना Thank you friends